हेलो बच्चों, क्या हाल चाल है आप लोगों का? उम्मीद करते हैं आप लोग का हाल और चाल दोनों मस्त है और आप अपने पढ़ाई में बहुत ज़्यादा व्यस्त भी हैं। तो चलिए आज के इस चैप्टर में ना हम number system के बारे में पढ़ेंगे और ये जो number system है ना, वो number system class 9th का मैथ का चैप्टर नंबर 1 है और इस चैप्टर में ना बेसिकली हम number system के बारे में ही पढ़ेंगे। Number system को जब स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हमें real number पढ़ना पड़ेगा और ये जो real number है ना, इसको हिंदी में वास्तविक संख्या कहते हैं। अब ये जो real number है ना, इसके अलग-अलग पार्ट्स होते हैं, जैसे कि natural number, whole number, integer, rational number and irrational number. Basically इस चैप्टर में ना हम रैशनल एंड इरैशनल के बारे में डीप में पढ़ेंगे, यानी कि इस चैप्टर में टोटली आपको रैशनल और इरैशनल के बारे में पढ़ना होगा। ठीक है, तो चलिए एक एक करके शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि नेचुरल नंबर किसे कहते हैं। तो ऐसी संख्या या ऐसी नंबर जो 1 से स्टार्ट हो, 1 2 3 करते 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 इन्फिनिटी तक जाए, तो ऐसी संख्या जो 1 से स्टार्ट हो और इन्फिनिटी तक जाए तो इसको क्या बोलते हैं? नेचुरल नंबर। इन्फिनिटी मतलब अनंत तक। ओके, अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि होल नंबर क्या होता है। तो होल नंबर उसे कहते हैं जो संख्या 0 से स्टार्ट हो, 0 1 फिर 2 फिर 3 और कहाँ तक जाए, इन्फिनिटी तक। तो कोई संख्या जो 0 से स्टार्ट हो और इन्फिनिटी तक जाए तो ऐसे नंबर्स को ना हम होल नंबर कहते हैं। तो ये बात याद रहेगा आपको छोटा सा। चलिए तो आगे मूव करते हैं। अब इंटीजर के बारे में बात करते हैं। तो जो इंटीजर होता है ना, ये दो तरीके का होता है। एक तो पॉजिटिव इंटीजर होता है और एक निगेटिव इंटीजर होता है। यानी कि अगर मैं एक लाइन खींच लूँ और इस लाइन पर ना एक मैं यहाँ पे जीरो कर दूँ, तो जीरो के इस साइड जो होगा वो पॉजिटिव होगा और जीरो के इस साइड जो होगा यानी लेफ्ट साइड में वो निगेटिव होगा। तो जीरो के, अ, राइट साइड में जो होगा हमारा पॉजिटिव और जीरो के लेफ्ट साइड में हमारा निगेटिव होगा। तो यहाँ पे जो पॉजिटिव 1 फिर पॉजिटिव 2 ऐसा जो शो करेंगे ना, वो सब पॉजिटिव इंटीजर कहलाएगा। और जीरो के बाद इधर minus one minus two minus three रहेगा ना, इसको निगेटिव इंटीजर कहेंगे। तो पॉजिटिव और निगेटिव दो तरीके के इंटीजर्स होते हैं। तो हमने यहाँ पे देख लिया कि पॉजिटिव इंटीजर और निगेटिव इंटीजर किसे कहते हैं। तो ये आप नोट डाउन कर लीजिएगा यहाँ से। चलिए अब ना इम्पोर्टेंट बात करते हैं रैशनल नंबर के बारे में। रैशनल नंबर किसे कहते हैं? तो ऐसी नंबर जिसको डिवाइड करने पे पूर्णतः वो डिवाइड हो जाए, पूर्णतः मतलब कंप्लीटली वो डिवाइड हो जाए, तो उसे रैशनल नंबर कहते हैं। जैसे कि अगर आप 4 में ना 5 का डिवाइड करोगे तो एक स्थिति ऐसा आएगा कि ये कंप्लीटली डिवाइड हो जाएगा, भले ही ये पॉइंट में जाएगा पर कंप्लीटली डिवाइड हो जाएगा। अगर आप 2 पे ना 3 का डिवाइड करोगे ना तो ये भी कंप्लीटली पॉइंट में जाने के बाद टूट जाएगा, यानी डेसिमल में जाएगा पर कंप्लीटली डिवाइड हो जाएगा। वैसे आप 11 में ना 13 का अगर डिवाइड करोगे ना तो ये भी कंप्लीट डिवाइड हो जाएगा। तो कहने का कुल मिला जुला के मतलब ये है ना कि अगर कोई नंबर।
कंप्लीटली डिवाइड हो जाता है तो वो आपका क्या हो जाएगा, रैशनल नंबर। और ये जो रैशनल नंबर होता है ना, इसको हम पी बाई क्यू के फॉर्म में लिखते हैं। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो रैशनल नंबर है ना, उसको हम पी बाई क्यू के फॉर्म में लिखते हैं। जैसे कि मान लीजिए अगर फोर है ना, तो आपसे पूछा जाए कि क्या फोर एक रैशनल नंबर है या इरैशनल, तो बोलना फोर एक रैशनल नंबर है। बोलेंगे क्यों? क्योंकि इसको पी बाई क्यू के फॉर्म में लिखा जा सकता है। तो आप बोलोगे कि फोर को पी बाई क्यू के फॉर्म में कैसे लिख सकते हैं, तो सिंपली यहाँ पे आपको क्या करना है, इसके बट्टे वन लगा देना है, यानी कि आप क्या करोगे वन। अभी क्या हो गया, पी बाई क्यू के फॉर्म में हो गया, ठीक है। तो अगर कोई डिजिट लिखा हुआ है ना, तो उसके नीचे आप वन लगा करके ऐसा, जैसे फाइव बाई वन हो गया, सिक्स बाई वन हो गया, ठीक है, इस तरीके से इसको पी बाई क्यू में लिख सकते हैं। तो ये सब नंबर क्या हो जाएंगे हमारे, रैशनल नंबर। अच्छा, आपसे अगर पूछा जाए कि रूट फोर जो है वो एक रैशनल नंबर है कि इरैशनल नंबर, तो आप बोलेंगे रैशनल नंबर। कैसे? अब बोलेंगे रूट के अंदर है तो ये तो इरैशनल होना चाहिए, पर ऐसा नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर मैं फोर को टू इंटू टू लिखूँ तो यहाँ से टू क्या हो जाएगा, पेयर बन जाएगा, तो बाहर आएगा तो सिर्फ टू हो जाएगा, और टू के नीचे वन लगा के पी बाई क्यू के फॉर्म में इसको लिखा जा सकता है। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, रैशनल नंबर। तो यानी ऐसा कोई डिजिट जो रूट के अंदर है पर उसका, अ, फैक्टर निकाल के उसको कम्प्लीटली रूट से बाहर कर सकते हैं, तो वो क्या कहलाएगा, रैशनल नंबर, ठीक है। तो ये सो-, उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आप इरैशनल के बारे में बात करते हैं कि इरैशनल क्या है। तो देखिए इरैशनल ना जो है ना, इसका मतलब ये कि ऐसी संख्या जिसको पी बाई क्यू के फॉर्म में ना लिख पाए, ठीक है, या उसे ना डिनोट कर पाए, किसके फॉर्म में, पी बाई क्यू के फॉर्म में। और ऐसी नंबर जिसकी पूर्णतः यानी कम्प्लीटली डिवीज़न ना हो, वो कम्प्लीटली डिवाइड ना हो, ठीक है, उसे हम इरैशनल नंबर बोलते हैं, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे, जैसे यहाँ पे क्या लिखा हुआ मैंने कि इरैशनल नंबर जो होता है ना, उसको पी बाई क्यू के फॉर्म में नहीं लिखते हैं। कहने का इन द सेंस कि जैसे अगर मान लीजिए टू है ना, तो जब टू को आप रूट से बाहर निकालोगे तो ये ना पॉइंट में जाएगा यानी डेसिमल में जाएगा, और ये ना रुकेगा नहीं, कंटिन्यूसली ऐसे डिवाइड होता जाएगा होता जाएगा, ठीक है। तो कम्प्लीटली डिविजिबल नहीं होगा, ठीक। वैसे ही पाई को ले लीजिए, तो अगर आप पाई को देखोगे ना तो पाई की वैल्यू कितनी होती है, पाई की वैल्यू वैसे हम लोग बोलते हैं twenty, twenty two by seven, ठीक है। तो ट्वेंटी टू बाई जो सेवन होता है ना, इसको कम्प्लीटली डिवाइड करेंगे तो नहीं होगा, यानी ऐसा पॉइंट में कुछ ना कुछ करते रहेगा, एक्सपेंड करते जाएगा पॉइंट में, तो कम्प्लीटली डिवाइड नहीं हो रहा है, इसीलिए पाई को भी हम क्या कहते हैं, इरैशनल नंबर। तो जो संख्याएं पी बाई क्यू के फॉर्म में न लिखे जा सके या फिर उन्हें रूट से बाहर न निकाला जा सके या उनको कम्प्लीटली डिवाइड न किया जा सके, उन नंबर को हम इरेशनल नंबर कहते हैं। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं आपको इतना समझ में आया है। चलिए अब हम ना डेसिमल एक्सपेंशन के बारे में पढ़ते हैं कि डेसिमल एक्सपेंशन क्या होता है। तो मैं आपको सिंपल बताऊं कि डेसिमल एक्सपेंशन जो होता है ना वो तीन टाइप के होते हैं। जैसे कि एक को बोलते हैं टर्मिनेटिंग, दूसरे को बोलते हैं non terminating and repeating, and तीसरे को बोलते हैं non terminating and non repeating. Terminating का मतलब जब आप डिवाइड कर रहे होगे ना किसी संख्या में किसी संख्या से, यानी किसी नंबर में किसी नंबर से डिवाइड कर रहे होते हो आप, तो वो आगे चल करके ना कम्प्लीटली डिवाइड हो जाएगा, यानी रिमाइंडर इसके ज़ीरो आएंगे। ठीक है, तो जब अगर कम्प्लीटली डिवाइड हो जाए और उसका रिमाइंडर ज़ीरो आ जाए तो ऐसे को हम क्या बोलते हैं, टर्मिनेटिंग। लेकिन ऐसी नंबर जिसके अंदर किसी और नंबर से डिवाइड करें तो वो डिवाइड कम्प्लीटली ना हो और पॉइंट के बाद एक स्थिति के बाद उसके अंदर वो नंबर जो है बार बार रिपीट होने लगे। ठीक है, तो इसको बोलते हैं नॉन टर्मिनेटिंग, मतलब ख़त्म तो होगा नहीं और साथ ही साथ नंबर बार बार रिपीट होते रहेंगे, तो इसको क्या बोलेंगे, non terminating and non non terminating and repeating. Okay, अब आता है जो थर्ड टाइप का, इसमें क्या होता है कि मान लीजिए कोई एक संख्या लिया यानी एक नंबर लिया और उस नंबर के अंदर किसी दूसरे नंबर से डिवाइड करा रहे हो, तो वो कम्प्लीटली डिवाइड भी नहीं होगा पहली बात, और ना ही उसमें कोई भी डिजिट एक डेसिमल पॉइंट के बाद रिपीट होगा। ऐसे को non non terminating and non repeating कहते हैं। ठीक है, तो ये बात आपको छोटा सा याद रखना है। चलिए आगे मूव करते हैं। तो हमने यहाँ पे थोड़ा सा आपको बताते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे क्या बोला था आपको कि जो टर्मिनेटिंग होता है ना कम्प्लीटली आगे जाके डिवाइड हो जाता है। जैसे आप जब ना सेवन में एट का डिवाइड करोगे तो ये zero point eight seven five times में कट के रिमाइंडर कितना आ जाएगा, ज़ीरो। तो जब कम्प्लीटली कोई चीज़ डिवाइड हो जाए और उसका रिमाइंडर ज़ीरो आ जाए तो उसको आप क्या बोल देंगे, टर्मिनेटिंग नंबर बोलेंगे। ठीक है, लेकिन वहीं पर कुछ ऐसा नंबर जिसमें डिवाइड करने पर वो कम्प्लीटली डिवाइड ना हो, जैसे टेन में अपना थ्री का डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, three point three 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 ऐसा कंटिन्यूस चलता जाएगा और इसका रिमाइंडर कभी भी ज़ीरो नहीं आएगा। तो इन केस में इसको क्या बोलेंगे, ना तो ये डिवाइड हो रहा है तो नॉन टर्मिनेटिंग, और ये बार बार इसमें three point three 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 continuous repeat हो रहा है तो इसको हम क्या बोलेंगे, रिपीटिंग बोलेंगे। तो नॉन टर्मिनेटिंग एंड रिपीटिंग, इसमें नंबर क्या होता जाएगा, रिपीट होता जाएगा। ओके, अब आते तीसरा टाइप, इसमें क्या होता है कि जैसे रूट टू है ना, इसको जब आप निकालोगे तो इसमें क्या होगा कि इसको जब भी आप डिवाइड करते जाओगे तो ये पहले तो कम्प्लीटली डिवाइड नहीं होगा, इसलिए डॉट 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 यहाँ पे लिखा हुआ है, कम्प्लीटली डिवाइड भी नहीं होगा और साथ ही साथ इसमें कोई नंबर रिपीट भी नहीं होगा। ठीक है, लेकिन ये जो डिवीज़न प्रोसेस है ना वो कंटिन्यूस चलता ही रहेगा। तो ना तो इसमें पहली बात तो ना तो इसमें कम्प्लीटली डिवाइड हो रहा है और ना ही इसमें नंबर रिपीट हो रहा है, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, non terminating and non repeating. ऐसा नंबर जो ना कम्प्लीटली डिवाइड हो और ना ही उसमें कोई नंबर रिपीटिंग हो, ठीक है। तो ऐसे को हम इरेशनल, और इरेशनल हम क्यों बोलते हैं इसको, क्योंकि ये कंटिन्यूस चलता रहता है और इसका एंडिंग कभी नहीं होता है, इसलिए इसको क्या बोलेंगे, इरेशनल। लेकिन वहीं पर हमारा जो टर्मिनेटिंग होता है and non terminating and repeating होता है, ये दोनों के दोनों रैशनल में आते हैं। क्यों रैशनल में आते हैं? क्योंकि देखिए जो टर्मिनेट हो जा रहा है उसका रिमाइंडर तो जीरो आ रहा है, तो इसको तो आप आराम से पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हो। लेकिन ये जो रिपीटेड है तो इसमें हम क्या करते हैं कि स्थिति के बाद नंबर को ब्लॉक कर देते हैं। जैसे three point three three three, इसके बाद बार बार थ्री आएगा तो मैं इसी पे ब्लॉक कर सकता हूँ, तो ये हमारा आंसर क्या हो जाएगा, थ्री पॉइंट थ्री थ्री थ्री। तो एक इसमें ब्लॉकेज है क्योंकि एक ही चीज़ को बार बार रिपीट कर रहे हैं, तो बार बार लिखने से अच्छा है कि एक ही बार लिख दे या दो बार लिख दे, ठीक है। लेकिन इस वाले केस में यानी non terminating and non repeating में ऐसा केस नहीं है, रिपीटिंग नहीं है, यानी उसको कंटिन्यूस अब चलाते रहेंगे। तो यहाँ पे मैंने छोटा सा बात लिखा है कि जो टर्मिनेटिंग होता है ना उसकी रिमाइंडर कितनी होती है, जीरो। लेकिन जो नॉन टर्मिनेटिंग एंड रिपीटिंग होता है ना उसका कभी भी रिमाइंडर जीरो नहीं आएगा, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आपको ये बेसिक सा कंसेप्ट number system का समझ में आया होगा। और अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। और अगर आप चैनल पे नए हैं ना तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर दीजिए ताकि कोई भी वीडियो अगर अपलोड होना तो सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए Jai Hind, Jai Bharat, bye bye, take care.